आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम पोस्टमार्टम की बात करेंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, तो मैं आपको बताऊंगा पोस्टमार्टम कैसे होता है, बहुत सारी चीज़ें, बातें होंगी, मजा आएगी आपको। लेकिन उससे पहले हमारा शानदार UPSC का कोर्स, इसको लेने में आपको सबसे ज़्यादा मजा आएगी क्योंकि सिर्फ और सिर्फ सात सौ सत्तर रुपये का है। दो सौ प्लस घंटे हम आपको दे रहे हैं। टेस्ट सीरीज पच्चीस से पैंतीस, current affairs C SAT, ये आपको रिकॉर्डेड मिलेगा। हम पूरी तरीके से लग जाएंगे अगर आप सीरियस हो। ग्यारह फरवरी से क्लास शुरू होगी, आ जाओ, मजा आएगी। और साथ में क्योंकि हम चाहते हैं कि आप UPSC निकालें, अभी हमने बहुत शानदार कोर्स आंसर राइटिंग का लॉन्च किया था, उसमें काफ़ी बच्चे एनरोल्ड थे, बहुत ज़बरदस्त फीडबैक, साथ ही साथ काफ़ी बच्चे इस बार मतलब मेंस भी दे रहे हैं, इंटरव्यू भी दे रहे हैं, तो बहुत अच्छा। चलो, तो पोस्टमार्टम, पोस्ट मतलब होता है बाद में, मॉर्टम एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है डेथ। तो पोस्टमार्टम मतलब क्या होता है? <coughs> मौत के बाद। हर किसी को मरना है। इस दुनिया में दो ही सत्य हैं, आपका जन्म और आपकी मृत्यु। तो जितना ज्यादा हम जमीन पे रहेंगे उतना अच्छा है, क्योंकि अक्सर हम ये भूल जाते हैं कि हमको मरना है, और जब कोई मरता है तो हम रोते हैं। तो भाई अगर आपको पता है कि मरना है, ये होना है, तो रोना नहीं है। समझ रहे हो? जो होना है उसके लिए नहीं रोना है, क्योंकि मरने पर जो आत्मा होती है वो निकलती है या नहीं भी निकलती है कुछ, लेकिन आपका जो हाल होता है, आपकी आत्मा जरूर निकल जाती है, क्योंकि एक ऐसा इवेंट होता है, क्योंकि जब हम किसी से बहुत ज्यादा अटैच होते हैं वो हमको छोड़ के जाता है। लेकिन आप एक चीज समझिए कि होना ही है, आज नहीं तो कल ये होगा ही, कुछ लोग जल्दी, कुछ लोगों के साथ बाद में। तो इसके लिए हमको प्रिपेयर रहना होता है हमेशा। जिंदगी सिखाती है प्रिपेयर रहिए, बट हम लोग नहीं इसके लिए प्रिपेयर हो पाते हैं। एक बहुत शानदार किताब है सदगुरु की डेथ, मैं चाहता हूं वो सब पढ़ें, बहुत ही जबरदस्त किताब है। लेकिन आज हम लोग स्पिरिचुअलिटी के हिसाब से नहीं, मेडिकल फील्ड के हिसाब से बात करेंगे। तो पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन को ऑटोप्सी भी कहते हैं, ठीक है ना। मंजू देवी बीस हजार पोस्टमार्टम इन्होंने किए, एक शानदार लेडी। अगर आप उनके बारे में सुनेंगे उनकी कहानी तो आपकी आंखों से आंसू आएंगे। अभी भी वो पोस्टमार्टम कर ही रही हैं, आप उनका इंटरव्यू जरूर सुनिएगा मंजू देवी का। मैंने पीपीटी में उनका भी बारे में बताया, उनके भी बारे में भी हम बात करेंगे। तो aim of a postmortem is to determine the cause of death, simple सी बात है। डॉक्टर पटेल लगातार एक मूवमेंट छेड़े हुए हैं कि पोस्टमार्टम सबका करो, क्योंकि अगर हमको कॉज ऑफ डेथ पता चल गया तो हम कितनी सारी मौत को रोक सकते हैं। सो, क्यों मौत हुई? और अक्सर अक्सर आपने मूवीज में, सीआईडी में कि पोस्टमार्टम करना पड़ेगा, पोस्टमार्टम ऐसा लगता है कि गुत्थी है, सब कुछ सॉल्व हो जाएगा, बट ऐसा जरूरी नहीं है यार। सो पोस्टमार्टम कौन करता है? पैथोलॉजिस्ट। याद रखिएगा कि इसमें दो होते हैं, एक तो जो असिस्टेंट्स होते हैं, जो पोस्टमार्टम करते हैं, जैसे मंजू देवी, वो बॉडी को चीरेंगे, काटेंगे, उसके बाद काम पैथोलॉजिस्ट का होता है। वो डॉक्टर्स फिर देखते हैं, पहले बॉडी को चीर दिया, ठीक है, और उसके बाद वो देखते हैं कि आखिरकार कहां पे मौत जो हुई वो किस वजह से हुई, क्यों हुई, जहर तो नहीं दिया गया, अंग को देख लेते हैं, ब्लड सर्कुलेशन नीला नीला तो नहीं पड़ गया, वो सारी चीजें होती हैं। तो जो डॉक्टर्स स्पेशलाइज्ड हैं, ठीक है, इसी ब्रांच में, उनको पैथोलॉजिस्ट बोला जाता है और वही पोस्टमार्टम जो है वो करते हैं। सबसे बड़ी बात, ये इंफॉर्मेशन देती है, है ना। किसी को जहर दे दिया, अरे नहीं ये तो मर गया ऐसे ही हार्ट अटैक से, पोस्टमार्टम हुआ पता चल गया दूध का दूध और पानी का पानी। ऐसे बहुत सारे केसेस जो है पोस्टमार्टम से सॉल्व हुए हैं, बट पोस्टमार्टम के लिए सिर्फ केस से नहीं होता है, उसको ऐसे भी पोस्टमार्टम किया जाता है ताकि मेडिकल फील्ड एडवांस होती रहे, मतलब बढ़ती रहे एक तरीके से, ठीक है ना। तो सबसे पहली बात तो बेटर अंडरस्टैंडिंग, पोस्टमार्टम जब तक आप बॉडी को चीरोगे नहीं ना, आपको बॉडी के बारे में पता ही नहीं चलेगा। तो आप ये समझिए कि कैसे बीमारियां फैलती हैं, कैसे कहां पे डिजीज है, कहां, इसकी भी अंडरस्टैंडिंग, आपकी बॉडी, डिजीज, बैक्टीरिया, इन सब के अंडरस्टैंडिंग के लिए भी पोस्टमार्टम जो है वो किया जाता है, मतलब मेडिकल पर्पसेस के लिए भी पोस्टमार्टम जो है वो किया जाता है। तो ये चीज है। तो पोस्टमार्टम क्यों नेसेसरी है? सबसे पहले तो इसमें कौन होता है, ठीक है, मतलब एक तरीके से कब पोस्टमार्टम नेसेसरी होता है? कोरोनर। कोरोनर क्या होता है? जो इन्वेस्टिगेट करता है, यानी कि अगर मान लीजिए कि वो मरा क्यों है, जो कॉज ऑफ डेथ है that is unknown, खुदकुशी है कि क्या है, एक बार देखे तो क्या सडन वायलेंट या अनएक्सपेक्टेड डेथ है, हमको नहीं पता। फिर एक हॉस्पिटल डॉक्टर होता है, हॉस्पिटल डॉक्टर क्या करेगा, वो इलनेस के बारे में बताएगा, ठीक है, कॉज ऑफ डेथ के बारे में बताएगा, और अगर मेडिकल पर्पस के लिए जाना है तो इसके लिए होगा। कोरोनर की बात करते हैं तो कोरोनर एक इंडिपेंडेंट जुडिशियल ऑफिस होल्डर होता है, ठीक है। कहने का मतलब यही है कि मान लीजिए कि अब वही कि अगर मौत हुई है तो क्यों हुई है, क्या रीजन रहा है, तो वो कोरोनर देखेगा। अब यहां पे सबसे पहले तो पोस्टमार्टम जो हो रहा है वो तो होता है, लेकिन वो पूछता है लोगों से, लेकिन यहां पे कंसेंट लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि उसकी वो लीगल ड्यूटी है, ठीक है। अगर कोर्ट ने ऑर्डर दिया तो करना ही पड़ेगा। They will ask for a postmortem if in the case of a violent, sudden और अननेचुरल डेथ, कि अगर मान लीजिए एकदम से मौत हुई है, है ना, एकदम से कुछ हो रहा है, एकदम से मौत हो गई, या बहुत ही वायलेंट मौत हुई है, मारा गया है, पीटा गया है बहुत ही खतरनाक तरीके से, या फिर अननेचुरल डेथ हुई है, बहुत पहले ही मर गया, ठीक है, 20-25 साल में कुछ सुसाइड हो गया, कुछ भी हो गया, या फिर एक क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है। अक्सर इसी पे ही हमारा बहुत ज्यादा फोकस होता है, पर ये पोस्टमार्टम का छोटा सा पार्ट है। तो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन कि मार दिया किसी को या कुछ ऐसे शक है, तो वो ये कोरोनर जो है वो देखता है। और जैसा कि हमने बताया कि अगर कोरोनर ने पोस्टमार्टम का ऑर्डर किया है तो उनको परमिशन लेने की रिलेटिव से जरूरत नहीं, क्योंकि उनकी वो लीगल जुरिस्डिक्शन के अंदर है। ऐसे तो आपको परमिशन ही लेनी पड़ती है मेडिकल पर्पस के लिए कुछ, लेकिन अगर मान लीजिए कि कुछ ऐसा केस आया है और कोरोनर ने बोल दिया कि भैया पोस्टमार्टम होगा, तो रिलेटिव कुछ नहीं कर सकते, है ना।
अब कब ये कोरोनर के पास जाएगी? सबसे पहले तो S I D S, sudden infant death syndrome. मान लीजिए कि बेबी की मौत हो गई एकदम से, ठीक है, किसी बच्चे को मार दिया या मर गया वो, ठीक है, तो एस I D S एकदम से कोई बेबी मरा तो कोरोनर जो है आ, मतलब ये ऑर्डर दे सकता है कि इसका पोस्टमार्टम जो है वो वायलेंट हो, है ना, अननेचुरल हो, सस्पिशियस हो, तब ऐसा हो सकता है। एक्सीडेंट या बहुत ही तेज घाव हुआ हो तब ऐसा हो सकता है। या मान लीजिए कि जैसे आ, कोई इंडस्ट्री में काम कर रहा है, ठीक है, और कोई केमिकल इंडस्ट्री है, अब उस, अब उसकी मौत हो गई, तो ये पता लगाने के लिए कि क्या भाई केमिकल तो अंदर नहीं घुस गया, या मतलब क्या बेसिकली उसका कॉज रहा है, इसलिए भी, ठीक है, जो जहां पे वो काम कर रहा है कहीं उस सब्सटेंस के कारण तो उसकी मौत नहीं हो गई है। दूसरी चीज, तुरंत मान लीजिए सर्जरी कर रही है उसके बाद उसकी मौत हो गई, ठीक है ना, ये चीज है। और उसके बाद अगर कॉज ऑफ डेथ जो है वो अननोन है, ये भी है। और अगर मान लीजिए कि अगले <laughs> पिछले एक महीने तक वो इंसान मिले ही नहीं, ठीक है, मतलब जैसे मान लीजिए उसकी मौत हुई है और उससे पिछले एक महीने तक उस इंसान को देखा ही नहीं गया, तो भी जो है डॉक्टर मतलब कोरोनर जो है कह सकता है कि भैया पोस्टमार्टम करो। फिर उसके बाद कंसेंट पोस्टमार्टम, डॉक्टर जो है वो पोस्टमार्टम के लिए पूछता है, ठीक है ना, हमेशा मेडिकल रिसर्च के लिए पोस्टमार्टम बहुत जरूरी है। मैंने क्या बताया कि जब तक आप बॉडी नहीं खोलोगे तब तक काम नहीं होगा, तो डॉक्टर्स हमेशा पूछता है। अब इसमें क्या होता है ना कि जो फैमिली ऑफ the disease है उसको भी पता चलता है कि भाई देखो तुम्हारे आदमी को ये बीमारी थी, तुमको नहीं पता, इसकी मौत ऐसे नहीं हुई है, ये बीमारी थी। अगर आप पोस्टमार्टम कराएंगे, डॉक्टर कंसेंट लेगा, तो आपको और बहुत सारी चीजों के बारे में पता चल जाता है कि अच्छा इसलिए मौत हुई है, हम तो समझ रहे थे पता नहीं क्यों मौत हो गई है, ठीक है। और अगर if a doctor wishes to do a postmortem, तो वो हमेशा रिलेटिव से परमिशन लेगा, ऑलवेज, कोरोनर नहीं लेगा, लेकिन हाँ डॉक्टर जो है वो हमेशा लेगा। और उसके बाद आपको बताएगा कि ये ये हम करने वाले हैं, और फिर आपको कंसेंट लेना उसका जरूरी है, क्योंकि ऑर्गन्स जो है वो निकाले जाते हैं, ठीक है, उन्हीं की तो, उसी की तो जांच होगी ना। अब पोस्टमार्टम के समय क्या होता है, चलो इसको भी देखते हैं। भाई देखो, तुरंत पोस्टमार्टम, वैसे तो बॉडी बहुत ज्यादा देर तक रखोगे तो सड़ जाएगी। आपने देखा होगा ना कि हॉस्पिटल्स में बहुत बड़े बड़े रूम्स होते हैं, ठीक है, वहां पे बॉडीज रखी होती है, ऐसे ड्रॉर खोलो तो बॉडी वो ऐसा ही होता है, ठीक है ना। तो अगर मान लो कि पोस्टमार्टम में बहुत ज्यादा दिन हो गए, पांच छह दिन बाद मौत के कर रहे हो, तो कोई फायदा नहीं है। जितना लेट करोगे ना उतने ही रिजल्ट जो है उसमें वो इनएक्यूरेट आ सकते हैं। तो जल्द से जल्द आपको पोस्टमार्टम करना होता है, दो तीन दिन के अंदर जो है वो पोस्टमार्टम करना होता है। कभी कभी तो चौबीस घंटे के अंदर आपको पोस्टमार्टम जल्द से जल्द कर दो तो काम खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। ये चीज है, ये डिपेंड करता है कि आप कब उसको मतलब बेसिकली वो पोस्टमार्टम जो हो रहा है वो कब हो रहा है, कौन से सर्कमस्टांसेस में हो रहा है, ठीक है। साथ ही साथ एक एग्जामिनेशन रूम में होता है जो कि एकदम ऑपरेशन थिएटर जैसा लगता है। जैसे ऑपरेशन थिएटर, ऑपरेशन में भी ऑपरेशन करता है वो जिंदा आदमी का कर रहा है, लेकिन पोस्टमार्टम में बॉडी खोल रहे हैं बट वो मृत आदमी है, ठीक है। तो सेम है, ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है। जैसे मंजू देवी बताती हैं कि समस्तीपुर के हॉस्पिटल में है तो बताती है कि भाई देखो हमारे पास महीने में पच्चीस बॉडीज के करीब आती है, ठीक है, और जो बेसिक सुविधा है वो नहीं है।
आपको जान के हैरानी होगी कि जो इस तरीके का काम कर रहे हैं बाहर, उनको तीन चार लाख रुपए महीना मिल रहा है, लेकिन मंजू देवी को सिर्फ साढ़े तीन सौ रुपए मिल रहा है, वो भी अगर बॉडी नहीं आई। मंजू देवी बताते कि मेरी पीढ़ियां काम कर रही है इसमें, मैंने भी अपने बेटे को काम सिखाया, बट वो कुछ ऐसे केसेस बताती है जो आप हिल जाएंगे सुन के। बता रहे थे कि मेरे पति की जब मौत हुई थी, मेरे पति की बॉडी सामने पड़ी है और मुझे पोस्टमार्टम करने के लिए जाना था, और पोस्टमार्टम करके आई मैं, उसके बाद फिर हम गए और दाह संस्कार किया। साढ़े तीन सौ रुपए पर डे मिलता है, साढ़े तीन सौ रुपए, दस बारह हजार करीब महीना बस, और उसमें भी पच्चीस दिन वही बॉडी आती है, पच्चीस बॉडी आती है, ठीक है। मतलब कुछ दिन तो ऐसे होते हैं जहां पे बॉडी आती ही नहीं है तो आपको पैसे भी नहीं मिलेंगे। परमानेंट नहीं है ये लोग, सबसे बड़ी दिक्कत ये है, परमानेंट नहीं है। परमानेंट इसका मतलब सरकार आपको पैसा नहीं देगी, जब काम है तो है, नहीं है तो नहीं है। ये सबसे जरूरी काम है। वो बताती है कि एसी लग जाए बहुत अच्छा हो जाए, क्योंकि जब हम पोस्टमार्टम करते हैं तो बहुत गर्मी होती है, पानी अगर हो, नल बाहर लगा हुआ है, पानी हो तो बेसिक सुविधाएं तो देनी ही चाहिए, बहुत ज्यादा जरूरी है, है ना। तो जो प्रोसीजर ड्यूरिंग द प्रोसीजर, तो डिसीज पर्सन बॉडी को पूरा ओपन किया जाता है और ऑर्गन्स को रिमूव किया जाता है एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है, कि आखिरकार क्या प्रॉब्लम है, कैसे इसकी मौत हुई, और ऑर्गन्स को देख के लिवर, हार्ट, ब्रेन, इन सबको देख के पता लगा दिया जाता है कि आखिरकार क्यों हुई। और उसके बाद फिर जो है वो रिजल्ट्स जो है वो दिए जाते हैं, रिपोर्ट जो है वो बनाई जाती है। कई बार डॉक्टर्स जो है, मतलब इसमें ट्रांसपेरेंसी होना भी बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। कई बार काफी इनएक्यूरेट रिजल्ट्स आते आ जाते हैं, तो ये चीज है। उसके बाद कुछ ऑर्गन्स ऐसे होते हैं, कुछ बॉडी ऐसे होती है जिनका डिटेल में पोस्टमार्टम होता है, ठीक है ना। अब इसमें कई हफ्ते भी लग सकते हैं, है ना, जब बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव केस आता है तो। ये आप देख सकते हैं कि मौत के बाद आखिर होता क्या मेडिकल फील्ड के हिसाब से, आप ये देखिए। तो भाई सबसे पहले तो आपका रिगोर मोर्टिस, रिगोर मोर्टिस मतलब होता है कि आपकी मस, मसल्स जो है ना अकड़ने लगेंगी, स्टिफ होने लगेंगी। आप जैसे मेरे फादर की अभी डेथ हुई थी, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे, तेईस दिसंबर को, तो मैं मतलब अपने पिताजी से सबसे ज्यादा क्लोज था, सबसे ज्यादा। तो एकदम से उनको हार्ट अटैक आया था, ठीक है। तो क्या हुआ कि जब उनकी बॉडी पड़ी हुई थी तो उनके मसल्स स्टिफ थे, ठीक है। जब मैंने सीधा करने की कोशिश भी की ना उनके हाथ को, क्योंकि मुझे वो चांदी जो है उनके वहां पे टिकानी थी, तो वो सीधा नहीं हो रही थी, स्टिफ हो जाती है मसल, समझ रहे हो। तो रिगोर मोर्टिस में ही होता है कि डेथ के बाद आपकी मसल्स एकदम, क्योंकि देखिए क्या होता है ना कि ब्रेन जो है वो काम नहीं करता है, दिमाग आपकी फैक्ट्री है, वो सब बताता रहता है कि कैसे क्या करना है, मतलब दिमाग एक मैनेजर है सब कुछ, बट मैनेजर ही नहीं है तो सब खत्म हो जाता है। अगर वही कह रहे हैं ना कि बिजली आ रही है तो सब बढ़िया, बिजली काट दो तो बेकार हो जाएगा, घर ही बेकार है, मतलब कुछ नहीं चलेगा, कोई भी जो अंजड़ पंजड़ है वो काम नहीं करेंगे। तो दिमाग बिजली है एक तरीके से। तो एक से दो घंटे में आपका रिगोर मॉर्टिस जो है, जो छोटे छोटे मसल आपके फिंगर्स हो गई, कुछ टिश्यूज हो गए, फेस हो गया, वो स्टिफ होना शुरू हो जाती है। आठ से बारह घंटे में आपका जो आर्म होता है, आर्म, और ये जो टॉर्सो होती है, जो पैर, ये जो है ये स्टिफ होना शुरू हो जाती है। और चौबीस से अड़तालीस घंटे में तो आपकी जो बॉडी मसल टिश्यूज है वो डिकम्पोज होने लगते हैं, ब्रेक डाउन, क्योंकि अंदर का जो बैक्टीरिया बाहर वो सब उसको खाने लगता है, तो आपके टिश्यूज टूटने लगते हैं, जिसकी वजह से बहुत बदबू आने लगती है, है ना, बॉडी में। फिर उसके बाद आईज की बात कर लो, क्लाउडी, क्लाउडी आईज।
मौत के दो तीन घंटे बाद आपकी जो आई है ना, अगर मान लो को खुली है तो आपकी पूरी सफेद हो जाएगी। आप देखोगे ना, डर जाओगे। अगर मान लीजिए कि मौत के बाद आँखें खुली की खुली रहेंगी ना, वो सफेद हो जाएँगी पूरी, सफेद, समझ रहे हो, कुछ काला नहीं, एकदम सफेद, जैसा हम हॉरर मूवीज में देखते हैं, ठीक है। और इसीलिए हॉरर मूवीज में क्लाउडी आईज रखाया जाता है कि भाई वो मौत के बाद है। और उसके बाद अगर आईज बंद है तो उसके बाद 24 घंटे बाद जो है वो आईज आपकी क्लाउडी होगी। फिर लिवर मोर्टिस होता है, इसमें जो ब्लड होता है, ब्लड भाई जैसे ही एक से दो घंटे बाद आपका लिवर मोर्टिस शुरू होने लगता है। मैंने क्या बताया कि दिमाग आपकी बिजली है, अगर आपके घर की बिजली गई तो सारे जितने भी आपके इंस्ट्रूमेंट है, जो मशीन से सब काम करना बंद कर देंगी। तो दिमाग गया, दिल गया, तो आपका ब्लड जो है ना ग्रेविटी की वजह से जो ब्लड पूरे बॉडी में था, टुल्लू चल रहा है पूरी बॉडी में जो है वो ब्लड सप्लाई हो रहा है, ऑक्सीजन जा रही है, लेकिन तब वो पूरा ब्लड धड़ाम से नीचे आना शुरू हो जाएगा ग्रेविटी की वजह से, ग्रेविटी उसको नीचे खींचेगी, ठीक है ना। अब आप देख रहे हो ना कितना अजीब सा लग रहा है सुनने में, है ना। जिन्होंने डेथ को देखा होगा, किन्हीं की डेथ, वो जैसे मैं तो, मुझे मैं तो एक चीज रिकॉल कर पा रहा हूं। तो लिवर मोर्टेज जो है वो होना शुरू हो जाता है और उसके बाद ब्लड जो है वो एकदम नीचे तक छह से आठ घंटे में एकदम नीचे तक जो है वो चला जाता है, ठीक है। और आपकी बॉडी जो है वो ठंडी होने लगती है, है ना। फिर एल्गोर मोर्टिस होता है, वही बॉडी 12 घंटे बाद आपकी बॉडी ठंडी होने लगती है, ठीक है ना। और हर घंटे 0.78 डिग्री सेल्सियस आपका तापमान जो है वो गिरने लगता है, इससे ठंडा होता है। तो बॉडी ठंडी होने का मतलब ये है कि अब कुछ है नहीं, है ना। और 0.39 डिग्री चलिए ठीक है ये। फिर प्यूट्रीफैक्शन होता है। अब इसका मतलब ये होता है, इसमें आप 24 से बहत्तर घंटे बाद आपकी बॉडी डिकम्पोज होने लगती है, टिश्यूज खत्म, बस। ये जो आपको प्रकृति ने आपका शरीर दिया था ना लोन पे, अब वो वापस ले रही है, चलो भैया लाओ, शरीर दिया था लोन पे, वापस लाओ हमको। फिर उसके बाद अगर स्टमक की बात करें तो लार्ज इंटेस्टाइन, ये तो खाने की बात हो गई कि अगर मौत हुई है, खाना तभी भी पेट में है तो प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो ये चीज है। पैथोलॉजिस्ट जो है, एक बार सब चीजें हो गई, ठीक है, पोस्टमार्टम हो गया, तो पैथोलॉजिस्ट जो ऑर्गन्स वापस बॉडी में डाल देता है। ऐसा नहीं कि वो ऑर्गन ले जाता है, हर ऑर्गन डोनेशन होना चाहिए। ऑर्गन डोनेशन बिल्कुल करो यार, जितना हो सके। भारत में 99% लोग ऑर्गन डोनेट नहीं करते हैं। आपके ऑर्गन डोनेट करने से ना किसी की जान बच सकती है और आपकी बॉडी वो कोई काम की नहीं है, आप जला दोगे उसे, लेकिन वो नॉर्म्स है, सोसाइटल नॉर्म्स है, तो ऑर्गन जो है वो वापस बॉडी में रखना होता है और उसके बाद फिर दाह संस्कार जो है वो होता है। और उसके बाद आप अगर चाहते हैं तो आप बॉडी को एज it is form में देख सकते हो, ठीक है ना। और जैसे ही पेपर्स इशू हो जाते हैं, ठीक है, उसके बाद फिर मतलब the undertakers you have appointed will be able to collect the body. तो सारी चीजें जो है वो हो जाती है, बॉडी वॉडी कलेक्ट करके वापस पोस्टमार्टम आपको दे जाती है, पेपर से पेपर्स कंप्लीट, और आप जाके दाह संस्कार करिए। अब ये सब देखता है ह्यूमन टिश्यू अथॉरिटी, ठीक है ना। तो ये देखती है कि जो ह्यूमन टिश्यूज हैं उनको सही तरीके से यूज किया जा रहा है, इनका गलत तरीके से इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, कंसेंट वंसेंट लिया जा रहा है, एथिकली यूज किया जा रहा है। ये ऑर्गेनाइजेशंस, मतलब जैसे जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ठीक है, आप टिश्यूज को यूज कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं, उनको स्टोर भी कर सकते हैं, रिसर्च, मेडिकल ट्रीटमेंट, बाकी पोस्टमार्टम एग्जामिनेशंस के लिए भी। तो जितने भी जहां पे ये मंजू देवी है, बीस हजार अभी तक पोस्टमार्टम कर चुकी हैं, ठीक है। उनका कमाल का इंटरव्यू था, लेकिन बहुत दिल तोड़ने वाला इंटरव्यू था जब मैंने इनका इंटरव्यू देखा, ठीक है। तो इनके इंटरव्यू के मैंने आपको बारे में बताया कि बहुत समय से ये पोस्टमार्टम कर रही है और अब इनके मतलब ये क्योंकि ये तीस चौथी या पांचवी पीढ़ी है जो इस प्रोफेशन में है, ठीक है। बताती है, कई बार बताती है कि एक बार ये बताती है कि एक बच्चे का पोस्टमार्टम, जैसे अब तो इनकी आदत हो गई है, इनसे पूछते हैं कि भाई पोस्टमार्टम आप कर रहे हो तो कहीं ऐसा नहीं हुआ कि आपका दिल भर आया हो। पहले पोस्टमार्टम में बताती है कि पहली बार जब मैंने काटा तो मैं बहुत रोई थी, बट उसके बाद फिर आदत पड़ गई, है ना। दूसरा बताती है कि एक बार मैंने गुंडे का पोस्टमार्टम किया था तो सारे जो वहां के उसके लोकल गूंस हैं वो सब आ गए थे कि भैया अरे ऐसे कैसे भैया भाई का पोस्टमार्टम कर दिया। तो मंजू देवी के बारे में आप जरूर पढ़िएगा, आप जरूर इनके इंटरव्यू सुनिएगा। और उसके बाद डॉक्टर पटेल, डॉक्टर तेजस पटेल कमाल के इंसान हैं, इन्होंने बोला कि भाई पोस्टमार्टम आप जरूर करो, अनएक्सप्लेन्ड डेथ, हर बॉडी का पोस्टमार्टम करो, इससे हमको बीमारी के बारे में और अच्छे से पता लगेगा और हम बीमारियों को प्रेडिक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। और इन्होंने पूरा का पूरा मूवमेंट चलाया था ऑर्गन डोनेशन। अब ये बोलते हैं कि जो अनएक्सप्लेन्ड डेथ है उसका तो आप पोस्टमार्टम जरूर करो, आप खुद से बोलो कि पोस्टमार्टम करो। अगर हम ऐसा करते हैं ना तो यहां पे बहुत सही होगा, क्योंकि हम आगे आने वाली डेथ्स को रोक सकते हैं जान के। तो इस तरीके का मूवमेंट चलना चाहिए। इन्होंने ऑर्गन डोनेशन का भी मूवमेंट चलाया था जो कि काफी ज्यादा सक्सेसफुल हुआ था, ठीक है ना। तो ये लेक्चर था पोस्टमार्टम पे, I hope आपको पसंद आया होगा। बाकी आप हमारे कोर्स को जरूर अवेल करें। Thank you so much.